This video is sponsored by Sarmaya.pk, Pakistan's only website where you can find all the information regarding Pakistan Stock Exchange and mutual funds. अस्सलाम वालेकुम गाइस, जैसे आप सबको पता होगा आईएमएफ और पाकिस्तान के दरमियान एग्रीमेंट हो गया है और IMF Pakistan को तीस अरब डॉलर देने के लिए रजामंद हो गया है। तो आज हम एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे कि शॉर्ट टू मीडियम टर्म में इसका पाकिस्तान की इकॉनमी पे क्या असर पड़ेगा और इसका स्टॉक मार्केट पे क्या असर पड़ेगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाजमी लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक बात वाज़ेह करना चाहता हूँ कि जब भी मैं डिफ़ॉल्ट से रिलेटेड वीडियो अपलोड करता हूँ तो मुझे काफ़ी क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ता है। तो I will be very clear कि मैं भी पाकिस्तानी हूँ, पाकिस्तान में ही रहता हूँ। मैं कभी नहीं चाहूँगा कि अल्लाह न करे पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो। मैं किसी सियासी जमात को सपोर्ट नहीं करता, मेरा काम सिर्फ आपके सामने फैक्ट्स एंड फिगर्स को रखना है। आप सब की तरह मैं भी चाहता हूँ कि हमारे मुल्क के हालात बेहतर हों, मुल्क तरक्की करे और आगे जाए। लेकिन दोस्तों, कबूतर की तरह आंखें बंद करने से सच्चाई नहीं छुपती। पाकिस्तान को पहले भी डिफ़ॉल्ट का ख़तरा लगा हुआ था और बदकिस्मती से अब भी लगा हुआ है, लेकिन इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है। मैंने हुकूमत में रह के गलत पॉलिसीज़ नहीं अपनाई जिसकी वजह से मुल्क को डिफ़ॉल्ट का ख़तरा लाहक हो। जिन्होंने पचहत्तर सालों से इस मुल्क पर हुकूमत की है, उनकी नाकाम पॉलिसीज़ का नतीजा है कि आज पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट के नहज पे है और भारत दुनिया में सुपर पावर बनने के ख्वाब देख रहा है। डॉलर दो सौ पचासी मेरी वजह से नहीं हुआ, पेट्रोल दो सौ बासठ मेरी वजह से नहीं हुआ, ज़र मुबादला के ज़ख़ायर मेरी वजह से ख़तरनाक हद तक नहीं गिरे, मुल्क के हालात बिगाड़ने में मेरा एक फ़ीसद भी हाथ नहीं है। मैं सिर्फ मुल्क की मौजूदा सूरत हाल आपके सामने पेश करने की कोशिश करता हूँ एंड दैट्स इट. हमेशा की तरह आज की वीडियो में भी मैं जो पाकिस्तान के एनालिसिस करूँगा वो अनबायस्ड और रियलिटी बेस्ड होंगे। ये सब बताने के बाद पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करेगा या नहीं, ये फ़ैसला मैं आप पे छोड़ूंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान और आईएमएफ के दरमियान एग्रीमेंट की। दोस्तों, पाकिस्तान और आईएमएफ के दरमियान तीन अरब डॉलर का नौ महीने के लिए स्टैंड बाय एग्रीमेंट हुआ है, लेकिन ये एग्रीमेंट पाकिस्तान की तमाम मुश्किलात का हल नहीं है। ये एग्रीमेंट पाकिस्तान को शॉर्ट टर्म में तो एक ब्रीदिंग रूम प्रोवाइड करेगा, लेकिन ये लॉन्ग टर्म सोल्यूशन नहीं है। इस स्टैंड बाय एग्रीमेंट का सबसे बड़ा फ़ायदा ये हुआ कि पाकिस्तान में इलेक्शन आराम से हो जाएंगे, क्योंकि अल्लाह न करे इलेक्शन से पहले या इलेक्शन के प्रोसेस के दौरान पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो जाता तो मुल्क में बहुत मुश्किलात पैदा हो जाती। लेकिन अब इस नौ महीने के एग्रीमेंट से पाकिस्तान आराम से इलेक्शन करा के स्मूथली चलता रहेगा इंशाअल्लाह। और जो अक्टूबर में नई हुकूमत आएगी उसके लिए आईएमएफ से नया एग्रीमेंट करना आसान हो जाएगा। जी, नया एग्रीमेंट। शहबाज शरीफ ने कहा है अल्लाह करे ये हमारा आईएमएफ से आखिरी प्रोग्राम हो, लेकिन ऐसा नहीं है। अभी दिसंबर तक सिर्फ ग्यारह अरब डॉलर की पेमेंट करनी थी और हमें डिफ़ॉल्ट का ख़तरा लग गया था और हमसे ग्यारह अरब डॉलर नहीं उतारे जा रहे थे। और अगले तीन साल में पाकिस्तान ने तकरीबन सत्तर अरब डॉलर उतारना है। इसके अलावा इम्पोर्ट बिल अलग से, यानी अगले तीन सालों में सर्वाइव करने के लिए पाकिस्तान को सौ अरब डॉलर या शायद उससे भी ज़्यादा की रकम दरकार हो। और ये सब हम आईएमएफ की मदद के बगैर नहीं कर सकते।
जिसका मतलब अक्टूबर में जो भी नई हुकूमत अगले पाँच सालों के लिए आएगी, उसको आईएमएफ से एक नया और बहुत बड़ा पैकेज लेना पड़ेगा। और अगर आईएमएफ ऑन बोर्ड ना आया तो जैसे जैसे टाइम गुजरता जाएगा, अगले तीन सालों में पाकिस्तान का डिफ़ॉल्ट का ख़तरा पहले से भी मज़ीद संगीन होता जाएगा। तो अगले तीन सालों में हमें आईएमएफ की बहुत ज़रूरत है। लेकिन आईएमएफ से बढ़ के हमें एक और चीज़ की बहुत ज़रूरत है जो पाकिस्तान के तमाम मुश्किलात का हल है, और वो है रिफॉर्म्स। पाकिस्तान के पास अब रिफॉर्म्स करने के अलावा कोई भी दूसरा रास्ता नहीं बचा, और आईएमएफ पाकिस्तान से इन रिफॉर्म्स की डिमांड कर रहा है। अब रिफॉर्म्स क्या है और उससे क्या होगा? इन शॉर्ट बस आप ये समझ लें कि रिफॉर्म्स करने से पाकिस्तान की तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगी। ये समझ लें ये पाकिस्तान का एक ग्रैंड ऑपरेशन होगा। जैसे जब किसी मरीज़ का ऑपरेशन होता है तो ऑपरेशन के बाद मरीज़ को तकलीफ़ तो बहुत होती है, लेकिन वो तकलीफ़ कुछ दिनों की होती है और आगे पूरी ज़िंदगी सुकून से गुजरती है। कुछ ऐसे ही ऑपरेशन की पाकिस्तान को भी ज़रूरत है, जिसका नाम है रिफॉर्म्स। और यही ऑपरेशन पाकिस्तान की तमाम मुश्किलात को इन द लॉन्ग रन हल करेगा। जिस तरह की मुआशी मुश्किलात से इस वक्त हम गुजर रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही सूरत हाल से उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत भी गुजर रहा था। लेकिन उस वक्त ही भारतीय हुकूमत ने उन्नीस सौ इक्यानवे के बजट में ऐसे रिफॉर्म्स किए जिनका जश्न आज तक भारत में मनाया जाता है। उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत डिफ़ॉल्ट के करीब था और आज भारत के पास इतना फॉरेन रिजर्व है कि अगर पूरे साल भारत में एक डॉलर का भी इनफ्लो ना आए तब भी उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। यानी भारत के पास पूरे एक साल के खर्चे के लिए फॉरेन रिजर्व है और हमारे पास एक महीने के भी फॉरेन रिजर्व नहीं है, और जितने हैं उसमें भी ज़्यादातर पैसा कर्ज़ का है। तो जैसे रिफॉर्म्स इंडिया ने उन्नीस सौ इक्यानवे में किए थे, कुछ ऐसे रिफॉर्म्स पाकिस्तान को भी करने की ज़रूरत है। और इन रिफॉर्म्स को करके पाकिस्तान आईएमएफ को हमेशा हमेशा के लिए खैरबाद कह सकता है, क्योंकि याद रखिए मुल्क कारोबार से चलते हैं, कर्ज़े से नहीं। अगर आप मज़ीद जानना चाहते हैं कि पाकिस्तान को किन रिफॉर्म्स की ज़रूरत है जिससे मुल्क की तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगी, तो मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। मैं इन रिफॉर्म्स पे एक डिटेल्ड वीडियो बना दूंगा।